वेलकम टू इट्स कानेश यूट्यूब चैनल मैं हूँ अनुकानेश और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे शिमाचल पदेश पबलिक सर्विस कमिशन में टोटल 306 पदों पे होने वाली भरतियों के बारे में इस वीडियो में जरूर एंड तक बने रहेगा इन व प्राइवेट जॉब्स के बारे में भी रगलर जानकारी मिलती रहे तो आज दो नमबर आज ये नोटिफिकेशन रिलीज की गए है और इन वकैंस के लिए आविदन करने की अंतिम्तिती 22 नमबर रहने वाली है इसके लिए आपको और इनकी ये वेबसाइट रहने वाली है इसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा अगर आप इन वकैंस के लिए इलिजिबल है तो आप इसके लिए आविदन कर सकते हैं और फ्रीडम फाइटर में बात की जाए तो जनल के लिए एक पत भरा जाएगा और इसमें नेक्स सब्जेक्ट के बार में बात की जाए हिंदी के लिए तो हिंदी के लिए भी सेम इसी तरह से वकैंसिस फिलप की जाएगी और पोलिटिकल साइंस में बात की जाए तो पोलि में बात की जाए तो एक पद रहने वाला है SC के लिए और OBC के लिए भी एक पद रहने वाला है और इसमें Freedom Fighter के लिए कोई भी पद नहीं भरा जाएगा और अब बात की जाए कमर्स के लिए तो टोटल 215 पद फिलब किये जाएंगे और जिसमें से जर्नल के लिए 80 SC के लिए 42 ST के लिए 8 और OBC के लिए 34 EWS के लिए 27 और इसमें BPL में बात की जाए तो SC के लिए 9 और ST के लिए 2 और OBC के लिए 8 टोटल पर भरे जाएंगे और freedom fighter में बात की जाए तो जर्नल के लिए 3, SC के लिए 1 और OBC के लिए 1 पर भरा जाएगा और इसके लिए आपको 14,500 पर मंद सैलरी दी जाएगी on contact basis पर तो अब इसमें बात की जाए essential qualification के बारे में commerce with accountancy, financial accountancy and income tax as major subject of study तो आपका होना चाहिए और holder of degree of MFC, master of finance control is also eligible for the post of lecturer school new in the commerce subject from a recognized university ये आपके इसके लिए qualification होनी चाहिए तो अब इसमें बात की जाए professional qualification के बारे में तो bachelor education be ad as professional qualification from a recognized university institution with 50% marks आपके होने चाहिए और two years integrated MSE EAD course और an equivalent course from a recognized university तो ये आपके पास है तो आप इन वगैंसिस के लिए आववेदन कर सकते हैं और साथ में आपको हिमाचल प्रदेश के custom minority रिवास के बारे में भी पता होना चाहिए और इसके लिए आठार से 45 एर के बी application fees के बारे में तो for journal EWS category के लिए इसमें 400 रुपीज application fees रहने वाली है और इसमें reserved category के लिए SCST OBC और साथ में BPL category के लिए 100 और पे application fees रहने वाली है तो अब इसमें बात कीजाए selection procedure के बारे में तो written exam के माधियम से आपका इसमें selection किया जाएगा तो written objective type examination 85 marks के आपको ये question सब्सक्राइब करेंगी तो ये इन वाकैंसिस के बारे में कुछ information थी अगर आपका इन वाकैंसिस से लेटर कोई भी question है तो आप comment section में comment कर सकते हैं उसका reply वहीं पर दे दिया जाएगा ये पीडिया फाइल हमारे whatsapp group में send कर दी जाएगी आप whatsapp group join कर सकते हैं इसका link आपको इस वीडियो का description में मिलेगा whatsapp group में daily newspaper और जोब वकैंसिस की पीडियो फाइल send कर दी जाती है और अगर आपने अभी तक भी इस वीडियो को like नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को like करें और चैनल को subscribe करें ताकि आपको regular जानकारी मिलती रहे so मिलते है next वीडियो के साथ जैहिन वंदे मातरम